अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. आज जो हम वीडियो बनाने लगे हैं ये बहुत ही डिफरेंट आइडिया है। इसके अंदर हम hair vine बनाने वाले हैं। एक सिंपल hair vine जो मैं पहले तैयार कर चुकी हूँ, आप उसको देख सकते हैं। इसको मैंने सिंपली सिर्फ ये एक तरह के Beads ही लगाकर बनाया है और ये बहुत ही अच्छी लग रही है। मगर इस वाली के लिए हमारे पास जो Material रिक्वायर्ड है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले वायर, ये एक बारीक Golden Wire है। उसके अलावा मेरे पास कुछ Beads हैं, आप इनकी शेप देख सकते हैं। ये डार्क ग्रीन कलर के क्रिस्टल Beads हैं। ये कुछ Broaches, वाइट पर्ल, ये इस शेप के Beads, कुछ ये लाइट ग्रीन कलर के Beads, कुछ गोल्डन Beads, ये भी वाइट ही हैं। और इसी तरह कुछ इस शेप के Beads. उसके बाद वायर को मोल्ड करने के लिए आपको प्लास चाहिए होगा और कटिंग के लिए सीजर। सो let's start. सबसे पहले जो है आपको वायर को कट करना है। इसको अपने हेड साइज़ के हिसाब से, जिस साइज़ का आपको hair vine चाहिए उससे काफ़ी ज़्यादा लेंथ में कट कर लें। आपको वायर को डबल करना है, इसको मिड में से डबल कर लें। उसके बाद स्टार्टिंग में सबसे पहले ये देखें वायर का लूप बना लें। उसके लिए आप ये यहाँ पे फिंगर रखें, उसके बाद इसको यहाँ से पकड़ें और यूं बेंड कर दें। अब इसकी दो साइड्स में एक साइड पे मैंने ये वाले Beads डाले हैं। सबसे पहले आपको एक बीड लेना है और यूं, उसके बाद इसको इस एज से पकड़ें और बेंड कर दें। इसी प्रोसेस को यूं रिपीट करना है।
उसके बाद ये मैंने एक वाइट पर्ल डाला है। इसको डालने के बाद यहाँ पर एक लूप बनाएं और यूं ही इसको बेंड कर दें। अब इसके बाद ये दोनों वायर्स को इकट्ठा पकड़ के मैंने ये ग्रीन बीड डाला है और उसके बाद जो है इन दोनों वायर्स में सेपरेटली एक एक ग्रीन बीड डालूंगी। अब ये दोनों वायर्स में अलहदा अलहदा डालने के बाद यूं फिर इन दोनों को इकट्ठा करके एक एक बीड डालूंगी।
अब ये बड़ा वाला जो बीड है इसको मैंने एक साइड पर डाला है, ये देखें यहाँ पर यूं पहले इसको सेट कर लें, उसके बाद इसकी जो बैक साइड है यहाँ पर मैंने ये दोनों इकट्ठी पकड़ी हैं और अब इनको दोबारा बेंड करने लगी हूँ।
अब इसी तरह इसी पैटर्न को रिपीट कर करके मैंने इसको कंप्लीट किया है। कंप्लीट होने के बाद जब आप लास्ट बीड को डाल लें, उसको डालने के बाद जितनी भी आपके पास वायर एक्स्ट्रा बची है उसको पहले यूं वेव कर दें सारे को। ये एक्सेस पोर्शन कट कर दें। इसको कट करने के बाद यहाँ पर एक लूप बनाएं और इसको भी इसी तरह से मोड़ दें जैसे कि हमने इसकी स्टार्टिंग पे किया था। अब आप इसको देख सकते हैं, ये लूप्स की मदद से आप इसको स्कार्फ पिन के साथ बालों पर या स्कार्फ पर सेट कर सकते हैं। इसके लिए बहुत ही सिंपल सी टेक्निक है जिसका आपको ख्याल रखना है, वो ये कि वायर को ओवर बेंड नहीं करना। जहाँ से आप इसको ज़्यादा बहुत ज़्यादा बेंड कर देंगे वहाँ से ये टूट जाएगी। इस वजह से आपको सिर्फ इतना ही बेंड करना है कि ये बीड होल्ड कर सके।
इसलिए अगर आपको ये अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप इस तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आप इस तरह के क्राफ्ट आइटम्स बाय करना चाहते हैं तो हमारे Instagram चैनल Crrrafty पर या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर डायरेक्ट मैसेज कर लें। सो अल्लाह हाफिज़, meet you in the next video.